हाई कार लवर्स अगर आपके पास मार्ती सुजुकी की बलैनो या वैगनार कार है तो ये वीडियो शायद आपके लिए इंपोर्टेंट हो सकता है तो प्लीज इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा देश की सबसे बड़ी कार मेनिफेक्चरिंग कंपनी मार्ती सुजुकी ने अपनी दो बैस सेलिंग कार्स वैगनार और बलैनो की टोटल अराउंड एक लाग पैंतिस एार यूनिट्स को रिकॉल करने का अनॉंसमेंट किया है इसमें 56,663 कार्स तो वैगनार है और 78,222 कार्स बलैनो की है कंपनी का कहना है कि इस रिकॉल की वज़े कार के फ्यूल पंप की जाच करना और पाई गई कम्यों को ठीक करना है क्यूंकि कंपनी को इन कार्स के फ्यूल पंप से रिलेटेड शिकायते लगातार मिल रही थी अब बात आती है बलैनो और वैगनार के कौन-कौन सी कार्ज के मॉडल्स को रिकॉल किया जाएगा इस पर मार्थी सुजुकी का कहना है कि इस रिकॉल में उन वैगनार कार्ज को इंक्लूड किया जाएगा जो की 15 नवंबर 2018 से 15 ओक्टोबर 2019 के बीच में मैनिफेक्चर हुई है और साथ ही जिनकी इंजन कैपेसिटी 1 लिटर है और वहीं बलैनों की बात करें तो वो बलैनों के पेट्रोल वेरियेंट्स जो की 8 जनवरी 2019 से 4 नवंबर 2019 के बीच में मैनिफेक्चर हुए हैं मतलब मारूती इस टाइम पेडियर्ड में बनी कार्स में से वो कार्स रिकॉल करेंगी जिनमें फ्यूल पॉंप एशियो होने की समभावना हैं इन recall की गई cars का inspection किया जाएगा और साथ ही खराब parts को free में replace कर दिया जाएगा इसके लिए दोस्तो मारूती की dealers आने वाली दिनों में इन cars के owners से contact करेंगे और दोस्तो अगर आप जानना चाते हैं कि आपकी car को recall किया जाएगा या नहीं तो आप इस वीडियो में बताये के तरीके से खुद चेक कर सकते हैं आपको बस ये simple steps follow करने होंगे इसके लिए सबसे पहले आपको मारूती की site पर जाना है इसकी website का link हमने अमारे वीडियो की description में mention कर दिया है आप इस पे click करके इसको open कर लीजे इस link से कुछ इस तरह का page open होगा इसमें आपको starting वाले A option पर click करना है इसके बाद ये information वाला page open होगा इसमें आपको सबसे नीचे आने वाला option click here को select करना है और finally आपको इस box में अपनी कार का chasis number फिल करना है ये number start होगा MA3 या MBH से और उसके बाद 14 digit का alpha numeric number होगा ये कार का chasis number आपको कार के document जैसे invoice या फिर RC पर मिल जाएगा और last में आपको इस check box पर click कर देना है इसके बाद आपको ये message show होगा कि आपकी कार को inspection करने की requirement है या नहीं मतलब आपकी कार को recall किया जाएगा या नहीं जैसे कि हम इस screen में देख सकते हैं इस chasis number वाली कार को inspection की requirement नहीं है अगर इस message में ये display होता है कि आपके कार को inspection की requirement है तो आप खुद dealer को या service center को call करके अपनी कार का inspection करवा सकते हैं तो कार्ल वर्स कैसा लगा आपको ये short update वीडियो प्लीज हमारी इस channel को subscribe करें इस वीडियो को आपका समय देने के लिए धन्यवाद